हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 आधुनिक विश्व का एक शॉर्ट वीडियो की मदद से यूनिट 9 को पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर हम बात करेंगे विकास और दुविधा, किस तरह से विकास हो रहा था और उसके साथ साथ में क्या दुविधा था लोगों के मन में, क्या प्रॉब्लम्स थी, उसके बारे में हम डाउट बात करेंगे। दुविधा मतलब क्या, डाउट, ठीक है, किस तरह का डाउट था। इस वीडियो के अंदर में हम जानेंगे कि यूनिट 9 के अंदर में कौन-कौन से टॉपिक हैं, कौन-कौन से चैप्टर है, कितने चैप्टर हैं और किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है, और साथ-साथ उन क्वेश्चंस का आंसर हम कैसे लिख सकते हैं, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। यूनिट 9 के अंदर में जो हमारा पहला चैप्टर है, चैप्टर नंबर 13, जनसंख्या की। जनसंख्या मतलब क्या, पॉपुलेशन के बारे में हम बात करते हैं। यहाँ पे क्या होता है कि जनसंख्या के अंदर में परिवर्तन का एक दौर माना जाता है। जैसे मान लो अगर आपका रहन सहन अच्छा है तो आपका जो जनसंख्या स्तर है वो बढ़ता है, ठीक है। रहन सहन बेकार है तो वो जनसंख्या का स्तर गिरता है। अब रहन सहन बेकार मतलब क्या, आपकी मृत्यु दर क्या है, आपका स्वास्थ्य दर क्या है, ठीक है, आपके मतलब अर्निंग सोर्स क्या है, आप खाने पान क्या है, ये सब कुछ मैटर करता है। तो एक राष्ट्र के अंदर, एक देश के अंदर में किस तरह की सुविधाएं उपलब्ध हैं, ठीक है, तो उसके हिसाब से जनसंख्या की यहाँ पर निर्भर करती है। जैसे देखोगे भारत के अंदर में आज से कुछ समय पहले तक लोग काफ़ी हेल्दी रहा करते थे, आज के समय में हम धीरे धीरे बीमार होते जा रहे हैं, क्योंकि रीज़न क्या है कि हमारे जो खान पान में बहुत बुरी तरह से तेज़ी तेज़ी से बदलाव आ रहा है, इसका एक रीज़न है। दूसरा रीज़न यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं कि भारत की जो जनसंख्या है वो बहुत ज़्यादा हष्ट पुष्ट है, हेल्दी है, ठीक है। वही कंपैरिजन टू अगर अफ्रीका, निविया विया कंट्री की आप बात करो तो वहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो भूखमरी के शिकार हैं, ठीक है, कुपोषण के शिकार हैं। तो रीज़न क्या है कि वहाँ पे उनकी व्यवस्था उस प्रकार से नहीं है। अगर हमारा स्वास्थ्य सिस्टम अच्छा है, ठीक है, हेल्थ मैनेजमेंट अच्छा है, तो हमारा क्या होगा, मृत्यु दर कम होगा। मृत्यु दर कम होगा तो हमारी जनसंख्या का में परिवर्तन आएगा। अगर स्वास्थ्य सिस्टम खराब है, हमारा हेल्थ मैनेजमेंट खराब है, तो क्या होगा, मृत्यु दर में बढ़ोतरी होगी और मृत्यु दर में बढ़ोतरी होगी तो जनसंख्या में भी कम कमी आएगी, ठीक है। अगर हेल्थ सिस्टम सही नहीं है या फिर हमारे पास खान पान का व्यवस्था सही नहीं है, रहन सहन सही नहीं है, लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड सही नहीं है, तो भी उसके कारण से चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं, जनसंख्या में परिवर्तन आता है। यहाँ पे एक क्वेश्चन ये बन जाता है कि जनसंख्या में परिवर्तन का महत्व क्या है, किस प्रकार से परिवर्तन आता है, वो आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है, ठीक है। इस चैप्टर के अंदर में ये बनता है। आगे मैं बात करूँ, एक चैप्टर है परिस्थितिकी का, ठीक है। तो ये क्या होता है, कंडीशंस की बात करता है कि किस तरह से चीज़ों में परिवर्तन आया, पहले क्या था अब क्या है, किस तरह से परिवर्तन आया। देखो जैसे अलग अलग वॉर होते चले गए, अलग अलग चीज़ें बदलती गई, ठीक है, तो समय के साथ परिवर्तन हुआ, परिस्थिति की एक कंडीशन बनता चला गया कि ये ऐसा है, ये ऐसा है। इसमें ऐसा कुछ खास क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, नॉर्मली पूछा जाता है कि बीसवीं शताब्दी की परिस्थिति किस प्रकार की रही, किस तरह से परिवर्तन आया, ठीक है। तो मतलब एक तरह का परिवर्तन का तौर का तरीका पूछा जाता है कि क्या परिवर्तन का कारण क्या रहा, ठीक है, इतनी सारी चीज़ें बदली, किस प्रकार से बदली, ये बनता है। तो इसमें कोई खास क्वेश्चन तो नहीं बनता, इसको अवॉइड कर सकते हैं हम।
यहाँ पे जो बत्तीसवां चैप्टर है उपभोक्तावाद, ये इसमें क्वेश्चन बन जाता है उपभोक्तावाद के अंदर में कि आज के समय में कोई भी प्रोडक्ट आप बना रहा है, कोई भी कंपनी कोई भी प्रोडक्ट बना रहा है, तो उसको कोई ना कोई खरीदने वाला चाहिए। तो कौन खरीद रहा है? तो उपभोक्ता खरीद रहा है। बनाने वाला उप मतलब जो बना रहा है वो हो गया उत्पादक, जो खरीद रहा है उपभोक्ता, और उपभोक्ता करने के बाद जो उसका यूज़ कर रहा है वो उपभोग हुआ। ठीक है, तो तीन कंडीशन आ गई, उत्पादक, उपभोक्ता और उपभोग। ठीक है, तो इस तरह से। अब यहाँ पे क्या हुआ, मानव का जब देखा गया कि धीरे धीरे विकास होने लगा, विकास हो रहा है तो भाई अलग अलग तरह की चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, तो वहाँ पे तकनीकों का विकास हुआ, तकनीकों के सहारे से फिर उपभोग, नई नई प्रोडक्ट्स का निर्माण किया जाने लगा, जनता जिसको कंज्यूम करती है। ठीक है, और इसका जो चलन था यूरोप में बढ़ चढ़ कर हुआ, जहाँ पे भारत से कच्चे माल लिया जाता था। जब हम उपनिवेशिक शिकार थे, गुलाम थे, तो भारत से क्या होता था, कच्चे माल ले जाकर ब्रिटेन, वहाँ से वस्तुओं को तैयार करके लाकर बेचता था। अलग अलग जगहों पे बेचना शुरू किया, जहाँ पे भारतीय कच्चे माल की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई, रेशम की मार्गों, रेशम की जो चीज़ें होती थी उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई। ठीक है, तो यहाँ पे ये उपभोक्ता दिखाता है कि किस तरह से हमने उपभोग बनाया, विदेशी हो चाहे घरेलू हो, वहाँ पे इसका रिलेटेड भी एक क्वेश्चन बन जाता है। तो यहाँ पे ये वाला ख़त्म होता है दोस्तों। ये पूरा MHI-02 के मैंने टोटल नाइन यूनिट को आपको समझाए हैं कि क्या क्या क्वेश्चन बनते हैं, उन क्वेश्चंस के अंदर में क्या पॉइंट्स आप ऐड कर सकते हो ये भी मैंने बताया है। ठीक है, तो ऑलमोस्ट मैंने नाइन जो MHI-02 है वो ख़त्म किया आधुनिक विश्व का। ठीक है, और भी आपको किसी तरह का आपको हेल्प चाहिए हो और मैं कर सकता हूँ तो आप ज़रूर बताइएगा, मैं आपकी हेल्प करूँगा। Friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. But आप सभी स्टूडेंट्स से एक रिक्वेस्ट है, अगर मैं आपके लिए इतना कर रहा हूँ, ठीक है, आपके लिए मैंने नौ अलग अलग यूनिट्स के वीडियो बनाए जो मुझे बनाने का वो नहीं था, पर मैंने बनाया आपके लिए, तो आप एक काम ज़रूर कर सकते हैं, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने सभी दोस्तों तक पहुँचाएँ, जिससे हम बहुत ज़्यादा हेल्पफुल फील करेंगे आपके लिए। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.